क्या आपका भी चेक बैंक में अटक गया है या फिर क्या आपका भी चेक जो बैंक में लगा दिया गया है लेकिन वो कलियर नहीं हो रहा है या फिर वो बाउंस भी नहीं हो रहा है या फिर क्या आप नहीं जानते कि चेक को कलियर होने में या फिर बाउंस होने में कितना टाइम लगता है So friends, मैं हूँ मोहित और आप देख रहे हैं हमारा चैनल मोहित शिंगरोल So friends, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक चैक को अगर आप प्रेजेंट करते हैं अपने बैंक में तो उसको कलियर होने में या फिर बाउंस होने में एक्जैक्टली कितना टाइम लगता है क्योंकि कई बार क्या होता है कि एक परसंद जाके जो अपने बैंक में चैक लगा देता है अब वो एक दिन बाद देखता है कि उसका चैक ना बाउंस हुआ है ना कलियर हुआ है दो दिन बाद देखता है तो इसके क्या rule regulation है और normally जो practical timing है वो क्या रहती है वो आपको पता होना जरूरी है क्योंकि उसके बाद आपको बार बार चक्कर नहीं काचने पड़ेंगे बैंक के और आपको पता भी लग जाएगे कि exactly कितना time लगता है पहले के time में क्या होता था कि पहले के time में जो check था वो buy post जाता था दूसरे bank में जिस bank से वो issue किया गया है मान लीजिए आपको किसी ने check दिया है कोई भी liability उतारने के लिए और जिस bank का वो check है तो वहां पर जो buy post चेक जाता था अब आपने अपनी branch में एक check लगाया तो आपकी जो branch थी वो buy post उसको दूसरी branch में बेजती थी किस branch में जिस branch से वो check issue किया गया है या फिर जिस bank से वो check issue किया गया है अब बाए पोस्ट में दो-तिन दिन पोस्ट में लग जाते थे तो नॉर्मली जो है प्राइन टाइम में 7-8 दिन यह पिर 7-10 दिन लग जाते थे एक जो check को bounce होने में या फिर clear होने में अब क्या है अब जो उसी check को अब जो CTS चैक है अब इन ही check को जो नए चेक आए हैं CTS तो इसको scanning करके बेज दिया जाता है अब आपने अपनी branch में चेक लगाया अब उसको scan करके बेज दिया जाता है जिस bank से वो issue हुआ है तो अब scanning में इतना ज्यादा time लगता नहीं है तो अब जो maximum time लगता है चेक bounce होने में या फिर clear होने में अगर आपने अपनी branch में चेक लगाया है और जिस bank से वो check मिला है वो same district के हैं या फिर same state के हैं तो normally जो maximum to maximum आपको two working days लगने वाले हैं एक check को bounce होने में या फिर clear होने में two working days इसमें आप अगर holiday आएगी तो वैड कर लीजिए last में एक और चीज बताऊँगा आपको मैं कि कौन सा दिन actually गिना जाता है अब हम बात कर लेते out of state की कि अगर आपको कोई भी check मिला है मान लीजिए ओ check आपको मुंबई से मिला है और आपने लगाया वो चंडीगड में तो वैसे तो scanning में कोई time लगता नहीं है scanning होके तो वहाँ पर भी इतना ही time लगता जाने में लेकिन फिर भी जो out of state check है उसको maximum जो कई बार वैसे तो दो ही दिन लगते है maximum जो कई बार तीन से चार दिन भी लग जाते है bounce होने में या फिर clear होने में क्यों out of state का है तो इसलिए थोड़ा बोड टाइम उसमें लगा देते है वैसे scanning में तो सेमी टाइम में चाहिए state में जाए चाहिए out of state जाए हम मैं आपको एक और चीज बजा जिता हूँ कि अगर आपने कोई भी check दिन में लगाया मानली जी स्वेरे 11 बजे लगाया है जै फिर 2 बजे लगाया है अगर आप किसी भी check को सड़ तीन बजे से पहले पहले प्रेजेंट करते हैं तो वो दिन जो हाँ आपका वो count होता है अगर आप सड़ तीन बजे के बाद उस check को अपनी branch में लगाएंगे तो वो दिन count नहीं होता तो इसलिए मैं आपको advise करूँगा कि आप जब भी check लगाएं तो उसको सड़ तीन बजे से पहले पहले अपनी branch में प्रेजेंट कर दें ताकि वो दिन भी आपका जो है तो count हो सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब को लिए क्योंकि checks related बहुत ही वीडिया कंटेंट इस चैनल पर आने वाला है थैंक्यू सो मच बाई बाई